माँ littichokha दो ना।
क्या हुआ बेटा? ओके बेटा दे रही बस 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 पाँच मिनट। हेलो गाइस, गुड इवनिंग। तो आज मैं इवनिंग के टाइम से अपना व्लॉग स्टार्ट कर रही थी। इस व्लॉग का भी कोई इरादा नहीं था, पर अचानक प्लानिंग हुई कि आज लिट्टी बनाते हैं, क्योंकि ठंडी काफ़ी बढ़ चुकी है, तो ठंड के मौसम में हम बिहारी लोग लिट्टी ना बनाएं ऐसा कैसे हो सकता है। तो बस मैंने सोचा कि एक व्लॉग भी शूट कर लेती हूँ। डालूँगी या नहीं डालूँगी ये तो मैंने सोचा नहीं था, बट जब मैं लाइव स्ट्रीम कर रही थी तो जब मैंने लोगों को बताया कि मैंने littichokha खाया है, तो मेरे बहुत सारे प्यारे प्यारे सब्सक्राइबर्स ने मुझसे कहा कि दीदी आप कैसे बनाती हो littichokha, हमें भी बताना। तब मैंने डिसाइड किया कि मैं इस व्लॉग को डाल दूँगी। तो चलिए मैं आप लोगों के लिए ही डाल रही हूँ। सबसे पहले मैं बताती हूँ कि मैंने तीन कटोरी आटा लिया था, उसमें थोड़ा सा डाला था नमक, बेकिंग सोडा, अजवाइन और यहाँ पर मोइन के लिए मैंने रिफ़ाइन भी डाला था। रिफ़ाइन को आप लोग घी से भी रिप्लेस कर सकते हो, मतलब जिन लोगों को रिफ़ाइन नहीं खानी होती है वो लोग घी डाल सकते हैं। और जब मैं पता है बनाना स्टार्ट ही कर रही थी तब से मेरे हस्बैंड और राशि दोनों ज़िद कर रहे थे, बन मतलब दोबारा बार बोले जा रहे थे बना बना, अरे भाई स्टार्ट ही किया अभी इतनी जल्दी कैसे बन जाएगा, इन सब चीज़ों में तो टाइम भी लगता है। तो इसको जितना भी हमने मटेरियल रखा है उसको अच्छे से मिक्स करना है, इस तरीके से लड्डू का शेप लेने लगे। जितना अच्छा इसको आप लोग मिक्स करोगे ना उतना खस्ता बनता है हमारा लिट्टी। तो बस अब थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल करके इसका एक टफ डो तैयार कर लेना है, मतलब इसको सॉफ्ट नहीं सानना है, ये आटा थोड़ा सा कड़ा ही रहेगा। और अब इस आटे को सान करके मैंने थोड़ी देर के लिए इसको रेस्ट करने के लिए छोड़ा था, क्योंकि इसमें बाकी सारा चीज़ भी होता है तैयार करना, इसलिए उस बीच टाइम भी लगता है। और इसको रेस्ट करने के लिए छोड़ के मैं यहाँ पर अब रेडी करने वाली थी चोखा के लिए। सब कुछ ले लिया था, बैगन, टमाटर, मिर्ची, लहसुन। बैगन में चीरा लगा लिया था ताकि उसी में मैं लहसुन और मिर्ची डाल सकूँ। और चीरा लगाना इसलिए भी इंपॉर्टेंट है ना कि अगर अंदर कोई कीड़ा हो ना तो वो भी पता चल जाता है। फिर इसमें अच्छे से सरसों तेल लगा दिया सारी चीज़ों में, मतलब टमाटर बैगन सब में, ताकि ना ये जो छिलका होता है ना इसका, जो भुनने के बाद वो अच्छी तरीके से निकल पाए।
डाली हो।
पहले मैंने एक ही बैगन लिया था, फिर बाद में मुझे लगा कि कम हो जाएगा, इसलिए फिर मैंने दो बैगन पकाए थे। और पता है जो ऑथेंटिक चूल्हे वाला जो टेस्ट होता है ना वो तो नहीं आ पाता है, पक्का नहीं आ पाता है, बट मैंने कोशिश की है कि इसको अच्छे से भूनूं ताकि थोड़ा सा स्मोकी फ्लेवर रहे।
वाह कोकरी।
आप लोग देख रहे हो ना इसको जला जला के ऐसा लग रहा है कि जल गया, बट वो अंदर से जला नहीं था, ये भुनता है, स्मोकी फ्लेवर इसी से आता है।
पता है मेरे साथ।
बहुत बार ये चीज़ हुई है ना कि मैंने किसी को बाहर बताया कि मैं बिहारी हूँ तो वो लोग ज़रूर पूछते हैं अरे तब तो littichokha आता होगा आपको, आपने तो खाया भी होगा। <laughs> जी हाँ, मैंने खाया भी है, बनाया भी है। तो इस तरीके से जब ये गर्म है तो मैं इसको साइड रख के अब यहाँ पर सत्तू बना ले रही हूँ फिलिंग करने के लिए। और इसका टेस्ट सबसे अच्छा होना चाहिए क्योंकि इस पर बहुत डिपेंड करता है सत littichokha का टेस्ट। अब यहाँ पर मैं छोटे-छोटे प्याज और मिर्ची को बारीक चॉप कर ले रही हूँ ताकि मैं सत्तू में मिला सकूँ। और प्या-, लहसुन और अदरक तो पहले ही कद्दूकस कर लिया था। अब इसमें लहसुन अदरक भी डाल दूँगी साथ में। और इसके बाद थोड़ा सा अजवाइन डाल रही हूँ, नमक डाल रही हूँ। और साथ में यहाँ पर ना तीन चार तरह के मेरे पास अचार के जो मसाले थे मैंने सबको मिक्स करके डाल दिया था।
एंड नॉट टू फॉरगेट सरसों तेल तो बहुत मैंडेटरी है यहाँ पर, सरसों तेल भर भर के डाला था। और खट्टे के लिए मैंने यहाँ पर नींबू भी डाला था अचार के साथ साथ में। एक नींबू पूरी डाली थी, जिनको और खट्टा चाहिए वो लोग और डाल सकते हैं। फिर मिक्स अच्छे से इसको करना है ताकि ये, और हाँ एक बार टेस्ट ज़रूर कर लेना है इसको। अब जब ये ठंडा हो गया तो चोखा का मटेरियल तो मैंने उसको अच्छे से मैश कर लिया। और मेरे हस्बैंड की डिमांड थी ना कि इस बार छौंक करके बनाना, नहीं तो हम लोग तो सिंपल उसमें सरसों तेल कच्चा डालते हैं, प्याज कट कच्चा डालते हैं और बाकी चीज़ तो पहले से ही रहती है, मिक्स करके बस उसको खा लेते हैं। ऐसे भी बहुत टेस्टी लगता है। पर इस बार मैं थोड़े से अलग तरीके से बना रही थी। नमक थोड़ा सा कम था तो मैंने और ऐड किया था। यहाँ पर देखिए छौंका लगाने के बाद में मेरा चोखा यहाँ पर फटाफट से तैयार होने वाला था और इसको थोड़ा ज़्यादा मैंने भुना था, आयरन की कढ़ाई में बना रही थी तो इसका टेस्ट और अच्छा हो जाता है।
बस मेरे
मेरे पास ना इस बार धनिया पत्ता की कमी थी, मतलब धनिया पत्ता ख़त्म हो चुका था और मैं मार्केट से अभी जा कर के ला नहीं पाई थी, तो मैंने उसके बिना ही बना दिया। अब जब चोखा तैयार था और फिलिंग भी तैयार थी तो लिट्टी भरना बस स्टार्ट कर दिया। छोटे छोटे से उसके पेड़े बनाए और फिलिंग के लिए अच्छी जगह रखनी चाहिए इसमें बीच में, क्योंकि सत्तू ज़्यादा भरना चाहिए मेरे हिसाब से। इसको मैं जिस तरीके से कर रही हूँ ना, आप लोग भी इस तरीके से कर सकते हो। और इसको ज़्यादा मोटा नहीं करना है, नहीं तो वो मतलब आटा आटा सा लगेगा, इसलिए मैं इसको पतला ही बना रही थी। एक दो मेरा ख़राब हो गया था और ये जो एक्स्ट्रा आटा बचता है ना, इसको ऊपर से हटा देना चाहिए, नहीं तो सच में बीच में बहुत मोटा हो जाएगा, साइड में पत्ता रह जाएगा। और इसको ना बाहर में जब लोग मतलब बेचते हैं ना ठेले वगैरह पे तो गोल गोल शेप देते हैं, पर मैं यहाँ पर गोल भी देने की कोशिश करती हूँ फिर भी मेरा चपटा हो जाता है। और मुझे ऐसे भी सरफेस एरिया ज़्यादा चाहिए होता है ताकि ये जल्दी पक जाए, तो मैं इसको चपटा ही बना रही हूँ। और मैं ना इसको कुकर में बनाने वाली थी, पहले भी मैंने कुकर में बनाया बट इस बार मेरा एक्सपीरियंस थोड़ा सा अच्छा नहीं रहा। बोल सकते हो कि वीडियो के चक्कर में थोड़ा सा ध्यान ध्यान बढ़ जाता है ना, तो मैंने कुकर को तैयार कर लिया था। यहाँ पर देख लीजिए, आप लोगों को दिखा दे रही हूँ एक बार। उसमें सबसे पहले ग्रीसिंग की थी मैंने थोड़ी सी रिफाइन से, ताकि वो सटे नहीं। और जब मैंने कुकर में डाला इसको तो एक साथ में थोड़ा ज़्यादा ही डाल सकते हैं, छः सात डाला था और रेडी करके मैंने कुकर को चढ़ा दिया था। हाँ, लेकिन आप लोग भी कुकर में जब बनाना तो एक चीज़ का बस ध्यान रखना कि उसकी रबड़ और उसकी सीटी ज़रूर निकाल देना, कुछ एक्सीडेंट ना हो जाए। तो मैं इसको अब यहाँ पर चूल्हे पर चढ़ाने वाली थी और ये पकने के बाद में बीच बीच में अलट पलट कर बार बार चेक भी करना होता है, तो थोड़ा सा इसमें डिफ़िकल्टी भी होती है।
माँ littichokha दो ना।
क्या हुआ बेटा? ओके बेटा दे बस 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 पाँच मिनट।
मैंने बोला था ना, मैंने जब से राशि को बताया था कि littichokha बनाऊँगी तब से वो ज़िद कर रही थी, हुआ हुआ जल्दी दो जल्दी दो करके। तो <laughs> मैंने लास्ट में उसका ये क्लिप बना लिया। और मैं जब तक ये फर्स्ट बैच हो रहा है तब तक मैं यहाँ पर दूसरा बैच भी तैयार कर ले रही हूँ। देखिए बार बार सच में ये लोग मुझे डिस्टर्ब कर रहे थे।
और सच।
सच में कुकर वाला थोड़ा सा मुझे आज खुद को पसंद नहीं आया, तो मैंने लास्ट में सबको चूल्हे पर ट्रांसफ़र किया और ये वाला ज़्यादा अच्छा बना था। एकदम पेशेंस के साथ में मैंने लास्ट में पकाया था। और अब देखिए थाली को मैंने रेडी कर लिया था। चटनी मेरे पास पहले से बची थी और मिर्ची का अचार भी था, तो मैंने ऐसे सजा लिया था अपनी थाली को। और आई होप आप लोगों को व्लॉग पसंद आया।